नमश्का दोस्तों मुझे आशा है आप AMT Classes के तुरू 10 प्लस स्रीज के साथ हिंदी की मात्राओं को सीख रहे होंगे बेसिक लेवल पर कठिन लेवल पर सभी चीजे अच्छे से कर रहे होंगे पिछले 6 सालों में हमने यहाँ पर 10 से ज़्यादा सिरीज बनाई है जो अलग-अलग स्टूरेंट के लिए अलग-अलग लिवल पर है कुछ चीजे बहुत आसान तरीके से समझाई हुई है जो नई लर्नर्स के लिए हैं जो ऐसे लोगों के लिए जो नई हिंदी सीख रहे हैं और कुछ चीजे ऐसे लोगों के लिए जिनको पहले से आती है उनको बस अभ्यास करके चीजों को बहतर करना है आज की इस वीडियो के अंतरगत मैं एक विशेस मुद्दे पर बात करना चाहूंगा जो अकसर आज की डेट में ऑनलाइन स्टूरेंट्स में देखा जाता है जो भी लोग यूटूब से सीखते हैं उनकी ये समस्या है समस्या क्या है? आज की डेट में यूटूब पर बहुत सारी चीजे अपलोड है बहुत अच्छे तरीके से वेल सेटल तरीके से अपलोड है जैसे कि हमने भी हिंदी सीखने के लिए 10 अलग-अलग सीरीज बनाई हुई है बट लोगों की समस्या क्या है? कि सारी चीजे अगर अब यूटूब पर अपलोड है तो लोगों को लगता है अगर हम वीडियो देख लेते हैं तो हमें सभी चीजे समझ आ जाती है जबकि ऐसा है नहीं वीडियो को अगर आप सिर्फ देखते हैं तो आपका माइंड वर्क नहीं करेगा सिर्फ आखे देखेगी और समझते रहते हैं उसकी प्रैक्टिस नहीं होती है जबकि हिंदी जैसी चीजों को लिखने के लिए उसमें बहतर होने के लिए या किसी भी चीज में बहतर होने के लिए अगर आप बिजनस की वीडियो देखते हैं बहुत सारी बिविक बिंदरा को देखते हैं नहीं, ऐसा नहीं है, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको real दुनिया में उतरना पड़ेगा, business करना पड़ेगा, छोटे-छोटे काम करने पड़ेंगे, उसमें पैसा इंवेस्ट करना पड़ेगा, और उसकी problems को समझना पड़ेगा, same Hindi या English के साथ है, या किसी भी और सिर्फ जानकारी कठी करने से, YouTube वीडियो से सिर्फ आपको जानकारी मिलती है, उससे बहतर आप कब होंगे, जब उसको real world में practice करेंगे, हमारे वीडियो में बहुत सारे student कहते हैं, मैंने आपकी कई सारे वीडियोस देखी है, मेरे को सब पता है, सब पता है, लेकिन जब उन YouTube आपको विशेश तोर पर सिर्फ एक जानकारी कठा करता है, जिस चीज को आप पूसते हैं, उस चीज की जानकारी आपको मिलती है, उस चीज में बहुत बहुत अच्छे आप कब होते हैं, जब उस चीज की practice करते हैं, ठीक है, तो practice करने के लिए ही हमने online class, online support का आप लोग को पता है कि हम सब चीजे फिरी में YouTube पर डालते हैं, बट कई बच्चों को हमारे साथ समस्या आई, कि सरह हम YouTube पे जब चीजों को देखते हैं, तो वहाँ पर बहुत सारी वीडियो होजा है, उन वीडियो को हम line wise अभ्यास नहीं कर पाते हैं, कभी किसी सीरीज की वीडियो आ जल्दी से जल्दी चीजों को सीखना है, तो उनहीं के लिए हमने online class को design किया था, जहां पर उनका अभ्यास भी होता था YouTube वीडियो के तहत, और फिर उनका test भी होता था, टेस्ट के दुआरा उनको पता चलता था, कि वो कितने चीजों को बहतर कर रहे हैं, कई सारे online free test, करी तो A A का test चाहिए, जब आप A और A के बारे में सीख रहे हैं, तो A A का test चाहिए, अब जो बच्चा हमसे online class लेता है, हमसे जुडता है, वो line-wise अभ्यास करता है, लेकिन कोई other student किसी और series को देख रहा होगा उस समय, वो आधेवन को देख रहा होगा, या वो worksheet को देख रहा कर आप लोगों को कईबा समझाई है, तो जो भी student हमारे AMT classes के regular viewer हैं, उन्हें तो ये सब चीजे पता हैं, और वो smart हैं, वो smartly तरीके से अपने आपको बैतर करते रहते हैं, क्योंकि उन्हें सब कुछ पता है, लेकिन जो नए learners हैं, उन्होंने पुरानी चीजे नहीं देख फिरी सिरीज बनाई हुई है, कटिन शब्द हिमला की नाम की सिरीज बनाई हुई है, कहानियों की सिरीज बनाई हुई है, जिसमें एक में 42 कहानिया है, दूसरे में 27 कहानिया है, उसके बाद वरकशीट की सिरीज बनाई हुई है, फिर हिंदी आकरण की सिरीज बनाई हुई फिर उनके बाद कठीन शब्दों की या नाम की सीरीज हम मनाते हैं ताकि उनका अच्छे से अभ्यास हो सके यह सारी चीजें तीन से चार महिने में या च्छे महिने में या कोई बहुत ही कमजोर बच्चा है तो एक सार लगा कर इन चीजों को सीख सकता है अब इसी के साथ यह आप पर निर्भर करता है कि आप खुद से योट्यूब से देख देख कर सीख सीख कर हिंदी सीख सकते हैं या नहीं सीख सकते हैं हम online class के अंतरगर है उन बच्चो को सिखाते हैं जिनको पहले से थोड़ा बहुत आता है थोड़ी बहुत मात्राएं आती है जिनको थोड़ा बहुत पहले पता होता है और जो online के थूफ सीख सके बहुत सारे ऐसे बच्चे जिने online में playlist क्या होता है AlignWise वीडियो कैसे मिलेंगी या वीडियो देखके लिखनी पाते है समझनी पाते है ऐसे बच्चों को हम Online Class में अयट नहीं करते हैं ठीक है क्यों कि ऐसे बच्चों के साथ बहुत सारी समस्याय आती है Basic मात्रा के अंतर गयत लेकिन है लेकिन पर भी लोग अपना response देते हैं या अगर आप हमारे पुराने subscriber है तो अपना response दीजिए इससे बाकी लोग जो आते हैं नए लोग आते हैं नए learner आते हैं उन्हें motivation मिलता है कि चलो भाई ये भाई कर रहा है ये बहन कर रही है तो मैं भी हिंदी समाचार पत्र देखते हैं कहीं में हिंदी में पोस्ट लिखे जाते हैं कहीं ब्लॉक्स लिखे जाते हैं यह हिंदी में ग्रैफिक डिजाइनिंग होती है तो आपको पता है उसमें कितनी गलतियां होती है आप Facebook पे जाके देखिए इतने पड़े लिगे लोग अपने पोस्ट लिखते हैं, उस पोस्ट में कई तरह की छोटी, बड़ी, बड़े, उ की मातरा, यड़ों की मातरा, यड़ों में अंतर, बिल्कुल इन सब की गलतियां आपको देखने को मिलेगी, तो जिन लोगों को इन गलतियों से फर्क पड़ता है, उन लोगों के लिए हमारी वीडियोज हैं, जिन लोगों को अपने जीवन में इन त्रूटियों को सही करना है, उन लोगों के लिए हमारी वीडियो यहां हमारा कोर्स है, ये चीज़े exam के point of view से भी बहुत important है, exam वाले लोगों के लिए भी हिंदी से related जो भी exam में पूछे जाते हैं, वो सभी चीज़े हम पढ़ाते हैं, जैसे व्याकरण क्या है, लीपी क्या है, वचन क्या है, वचन के कितने रूप है, वचन बदलने के क्या नियम है, लिंक के कितने भेद होते हैं, ठीक है, इस तरह है कि हमारे प्रयाइवाची शब्द हो गए, या लोगोक्तिया क्या है, मुहावरे क्या है, यह सभी चीज़े हमने अपने में कराई हुए है, बोली और भाषा में क्या अंतर है, भाषा के कितने रूप है, यह सभी exam-oriented प्रश्ण है, और इसी से related, अगर हम हिंदी वर्ण माला की बात करें, तो हिंदी सिर्फ अपने खुद को बहतर करने के लिए कर रहे हैं, उनको यह सब चीजों की ज़रुवत नहीं है, क्योंकि लिखने पढ़ने में इन सब चीजों का इस्तमाल नहीं होता है, यह सिर्फ exam के दृष्टी से सवाल होते हैं, और हिंदी व्याकरन उनको पढ़ाया जाता है, जो exam के दृष्टी से ही आपने खुद को बहतर करने के लिए साहित्य के चेतर में आगे बढ़ते हैं, तो हमारा simple सा एक बहुत ही छोटा सा काम है हिंदी पढ़ना, लिखना, सिखाना, जो हम इसके तूरू आप लोगों को सिखा रहे हैं, चैनल के तूरू, तो अच्छी त प्तर निकालने का अभ्यास कीजिए, फिर हिंदी व्याकरण की दृष्टी से हिंदी व्याकरण को सीखिए, फिर उसके बाद नाम लिखने की सिरीज, कठिन शब्दिमला की सिरीज, कठिन शब्दों से वाक्या निर्माण की सिरीज, इन सब चीजों को देखिए और higher level पे जाने के लिए, अपनी जो शब्द शैली है, उसको बेहतर करने के लिए, ये सभी चीज़े हमारे चैनल पर अभी तक अपलोड है, और यही काम हम पिछले 6 सालों से आप लोगों के लिए करना चाते थे और कर रहे हैं, मुझे आशा है जिसने इस वीडियो को लास तक देख उसने चैल को भी सब्सक्राइब जरूर किया होगा और हमारी बात आप तक पहुची होगी, हम हिंदी को आगे ले जाना चाते हैं, हिंदी की तुर्टियों को कम करना चाते हैं, हिंदी का विकास करना चाते हैं, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक उसको पहुचाना चाते है ताकि हिंदी में जो गलतियां है वो कम हो लिखने के लिवल पर ठीक है और ये सब चीजे भाशा से जुड़ी हो turat और ये खुद के वेक्तित को निकारने के लिए होती है आप सही लिख रहे हैं तो भी कोई फर्क नहीं पढ़ता है गलत लिख रहे हैं तो भी कोई फरक नहीं पढ़ता है फरक किसे पढ़ता है जिसे पता है ठीक है? तो इसे के साथ इस वीडियो को अंत करता हूँ और आशा करता हूँ कि हिंदी सीखने के छेतर में आप जरूर अपनी तुरूटियों को कम करेंगे और हिंदी के विकास के लिए हिंदी आगे बढ़े जाद से जादा लोगों को हिंदी के बारे में ग्यान बढ़े इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक भी करेंगे अपने उन दोस्तों के साथ अगर आपको कम्यूनिकेशन स्किल में इंट्रेस्ट है तो आप हमारे आसान अवित आदिते चैनल पर जाकर कम्यूनिकेशन स्किल की 6 वीडियो अप्लोड हो चुकिया उस वीडियो का भी आनंद ले सकते हैं और Communication English को भी सुधा सकते हैं वीडियो क्लास तक देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद जैहें जैभारत सीखते रहें आगे बढ़ते रहें किसी भी तरह के ओनलाइन क्लास या अपनी समस्या को हमसे साजा करने के लिए आप इंस्टाग्राम या फेस्बुक आरितेवों ठागरों पर अपना सवाल डीटेल में बेश सकते हैं जो लोग पड़े लिखे नहीं हैं जिनको टाइप करना नहीं आता है वो आडियो मैसेज भी वहाँ पर छोड़ सकते हैं हमें इंस्टाग्राम और यूटूब पर ही मिलता है इसलिए हम वहाँ के लिए आपको कहते हैं